Hello friends, welcome to Taiyariopedia. आज हम gk के कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेकर आए हैं जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि आजकल एग्ज़ाम में pramanu anusandhan kendra से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं। मैंने जितने भी एग्ज़ाम्स के जीएस के पेपर को फॉलो किया उसमें देखा मैंने ये क्वेश्चन आ रहे थे, तो मैंने सोचा आपको इसके बारे में कुछ डिटेल्स बता दी जाए। तो अब से हम कुछ ना कुछ आपके लिए डेली gk का कुछ ना कुछ टॉपिक लाते रहेंगे जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए धीरे-धीरे आपका gk कंप्लीट होता चला जाएगा। चलिए देखते हैं सबसे पहला पॉइंट क्या है, भारत में परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ कहाँ हैं और कौन-कौन से हैं, तो आपको ध्यान में रखना है। चलिए सबसे पहला देखते हैं, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है। तो भाभा पर-, परमाणु अनुसंधान केंद्र यह मुंबई में स्थित है, मुंबई में स्थित है और इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। बार्क देश का प्रमुख अनुसंधान केंद्र है, तो आपको ध्यान में रखना है। तो बार्क से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे रेलवे हो चाहे एसएससी हो, तो आपको इसको ध्यान में रखना है। इस केंद्र ने उद्योग, औषधि तथा कृषि के क्षेत्र में रेडियो आइसोटॉप्स के चिकित्सक, अ, उपयोगों से सहित परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण कार्यों में उपयोग की प्रौद्योगिकी का विकास किया है। तो इसमें क्या-क्या बनाया जाता है, रेडियो आइसोटॉप्स किसमें बनाया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ऐसे पूछा गया क्वेश्चन बार्क से, बार्क में ये, यह चिकित्सक के रूप में उपयोग किया जाता है। चलिए देखते हैं। और उसके बाद इसमें कुछ ऐसा पॉइंट्स है जो एग्जाम में आता है, कनाडा के सहयोग से बार्क में स्थापित साइरस तापीय रिएक्टर का मुख्य उद्देश्य पूछता है। तो साइरस तापीय रिएक्टर कहाँ है, तो बार्क, कनाडा के सहयोग से बार्क में स्थापित है। ये कहाँ स्थापित है, तो बार्क में, तो आपको ये ध्यान रखना है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, तो आपको ध्यान रखना है समस्थानिक का उत्पादन करना। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, समस्थानिक का इंपॉर्टेंट कर, समस्थानिकों का उत्पादन करना, यह आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद इसमें एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बन जाता है जो बार बार पूछता है, एक साइरस पूछता है, एक ध्रुव पूछता है, ध्रुव अनुसंधान रिएक्टर, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो ध्रुव अनुसंधान रिएक्टर से भी रिलेटेड क्वेश्चन, तो ये भी बार्क से ही रिलेटेड है। तो यह रेडियो समस्थानिकों को तैयार करने के साथ-साथ परमाणु प्रौद्योगिकी एवं पदार्थों के शोध पर कार्य करता है। तो ध्रुव अनुसंधान रिएक्टर के सिद्धांत पर कार्य करता है, तो आपको ये ध्यान में रखना। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में बार्क ने गैलियम आर्सेनिक अर्धचालक लेजर का निर्माण किया। ये जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रही हूँ ये किसी न किसी एग्जाम में ज़रूर पूछे जा रहे हैं, तो आपको बार्क से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। तो, हम्म, ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। तो सबसे पहला पॉइंट्स क्या था, तो यह मुंबई में स्थापित किया गया है, बार्क देश का अनुसंधान केंद्र है। दूसरा, इसमें रेडियो आइसोटॉप्स बनाए जाते हैं। तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है, साइरस का नाम ध्यान रखना है, या तापीय रिएक्टर ये किससे संबंधित है, तो यह बार्क से संबंधित है और ध्रुव अनुसंधान रिएक्टर ये भी वहीं से बार्क से ही संबंधित है। और उन्नीस में बार्क ने क्या किया था तो गैलियम आर्सेनिक अर्धचालक लेजर का निर्माण किया था। तो चलिए देखते हैं अब दूसरा अनुसंधान केंद्र जो है इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र। तो यह भी आपको ध्यान में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे भी बहुत पूछा जाता है, जिसमें क्या इसका full form I G I G C A R के नाम से जाना जाता है। आई जी सी ए आर की स्थापना कहाँ पे है तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसका फुल फॉर्म पहले देख लेते हैं, Indira Gandhi centre of atomic research. ठीक है, इसको कहाँ स्थापित किया गया था और कौन से साल में, तो ईयर तो हर बार पूछा जा रहा है, हर ईयर से रिलेटेड बहुत से ज़्यादा क्वेश्चन। और तमिलनाडु में है, उन्नीस सौ इकहत्तर में स्थापित किया गया था इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र। चलिए देखते हैं और कुछ कार्य फास्ट ब्रीडर रिएक्टर, इसका नाम ध्यान रखना है आपको, कार्य फास्ट ब्रीडर आपको ध्यान में रखना है। तो इसके संबंध में क्या है, इसका विकास करना ही इंदिरा गांधी का अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य है। चलिए देखते हैं और कुछ पॉइंट्स। कामिनी कल्पक, अब जहाँ पे ये हुआ था तमिलनाडु में, तो वहाँ के रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट नाम थे उसी के रिलेटेड यहाँ का रिएक्टर का नाम रखा गया था। जैसे पहला नाम है कामिनी, दूसरा मैंने आपको बोला है कलपक्कम मिनी रिएक्टर का भी उपयोग हुआ था। उसके बाद इसका इस्तेमाल अधिकतर विभिन्न पदार्थों की रेडियोग्राफी के लिए किया जाता है, तो रेडियोग्राफी के लिए इन सब का उपयोग किया जाता है। तो नाम से रिलेटेड ऐसा पूछ सकता है ये बार्क का है कि आईसी आईसीआर का है, तो यह आपको ध्यान में रखना है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐसे उद्देश्य नहीं पूछता, जबकि कंफ्यूजन करने वाले क्वेश्चन ज़्यादा पूछता है। नेक्स्ट देखते हैं उच्च प्रौद्योगिकी केंद्र। उच्च प्रौद्योगिकी केंद्र आईटीसी, आईटीसी केंद्र मतलब information technology centre, centre information technology centre ITC भी पूछता है। तो ये तीनों के रिलेटेड मिक्स करके क्वेश्चन पूछता है। यह कहाँ पर है तो आपको ध्यान में रखना है, ये इंदौर में है। उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया था। कहाँ? तो उन्नीस सौ चौरासी में आईटीसी सेंटर। ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी के, के जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो यहीं से अक्सर पूछे जाते हैं। इसका कार्य क्या था? कार्य लेजर एवं तत्परों तत्वरकों के क्षेत्र में प्रौद्योगिक विकास करना। लेजर एक ऐसा तरीका है जिससे जिसमें किसी भी विकिरण का यूज़ करके उसमें ऊर्जा का उत्सर्जन किया जाता है और एक नया एक वर्गीय प्रजाति प्राप्त की जाती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कहाँ पे है, तो इंदौर में। उसकी स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ चौरासी में। चलिए देखते हैं एक और नया केंद्र, तो परिवर्तनीय ऊर्जा साइक्लोन केंद्र। परिवर्तनीय ऊर्जा साइक्लोन केंद्र, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो यह कोलकाता में इसका मुख्यालय है। यह इसमें परमाणु के कौन कौन से नाम आपको ध्यान रखना है। फास्ट ब्रीडर रिएक्टर, तो आईजीसीएआर केंद्र में स्थित फास्ट ब्रीडर रिएक्टर विश्व में अपनी तरह का पहला रिएक्टर है जो प्लूटोनियम, यह है आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लूटोनियम यूरेनियम का मिश्रित ईंधन के काम को उपयोग में लाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, मुझे आशा है कि आपको पाँच से छः मिनट में आपको बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल गई है। तो जितने पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं वही आपको इसमें ध्यान रखना है और इसके रिलेटेड आपको सन और ये कहाँ है ये आपको ज़्यादा ध्यान रखना है और इसमें कौन से रेडियो एक्टिव तत्व बनाए गए थे ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आशा है कि आपको अब आ, आने रोज़ हम एक ना एक पॉइंट डेली जीके का डिस्कस किया करेंगे, जिससे आपका यह डेली जीके का कुछ ना कुछ नए आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो कहीं से भी एग्ज़ाम में पूछ सकता है, जीके का सिलेबस इतना वास्ट है कि हम कितना भी पढ़ें लेकिन एग्ज़ाम में क्लिक नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि धीरे धीरे आपको रोज़ जीके का एक से एक पॉइंट जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के रिलेटेड वो आपको कराएँ। तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे हमारी आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आप इसके शॉर्ट नोट्स भी बना सकते हैं और नहीं बनाना है तो आपको टेलीग्राम चैनल से ये मिल जाएगा, वहाँ से आप वन लाइनर रीड आउट कर सकते हैं। Thank you so much.